नमस्कार साथियों, शिक्षा the way of success की ऑनलाइन क्लासेस में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं राहुल परमार और मध्य प्रदेश की जो हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, इसके आज हमारी जो पांचवी पांचवा लेक्चर है और आज क्वेश्चन हम 81 से 100 के बीच में जितने भी क्वेश्चन हैं उनको आपको देखने को मिला किस प्रकार से क्वेश्चन आए हैं एग्जाम में, और मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से डीप में आपको पढ़ना है क्वेश्चन के लिए। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, नदी ताप्ती से निकलती है। नदी ताप्ती नदी का नाम सुना होगा आपने और आपका आंसर आ जाना चाहिए अब तो, मुल्ताई। मुल्ताई कहाँ पर है? बैतूल में है, ठीक है। तो ताप्ती नदी कहाँ से निकलती है भैया? बैतूल से निकलती है। और कहाँ पर जाती है ये? खंबात की खाड़ी, मतलब अरब सागर में जाकर क्या करती है ये? गिरती है, या इसका लास्ट जो है, इसका अवसान कहाँ पर होता है? तो वो अरब सागर में होता है, ठीक। मध्य प्रदेश में भी बहती है ये, लास्ट बाउंड्री है अपनी, इसके नीचे क्या आता है? महाराष्ट्र आता है। चलिए, तो सही जवाब क्या था इसका? डी। भोपाल में स्थित प्रशासनिक राज्य सचिवालय को का क्या नाम है? दो बार क्या क्या हो गया टाइप यहाँ पर, क्या नाम है उसका? राजभवन। राजभवन क्या है? यहाँ तो राज्यपाल रहते हैं, तो राज्यपाल जो रहते हैं उसको राजभवन कहा जाता है। लेकिन एक वल्लभ भवन है भोपाल में, वल्लभ भवन, जहाँ पर विभिन्न जो जितने भी डिपार्टमेंट होते हैं ना, उसके जो कर्मचारी रहते हैं वो सब वहाँ पर बैठते हैं। तो प्रशासनिक राज्य सचिवालय हमारे मध्य प्रदेश का। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, मध्य प्रदेश में प्रतिभूति कागज कारखाना। बोले सर ये क्या बड़ा बड़ा वर्ड आ गया, प्रतिभूति कागज कारखाना। आपने हमेशा एक एक सुना होगा सिक्योरिटी, सिक्योरिटी पेपर मिल पड़ा होगा आपने, सिक्योरिटी पेपर मिल, तो ये तो इंग्लिश में नाम है इसका, लेकिन देखो आप हिंदी में क्या आ गया इस बार, सिक्योरिटी पेपर मिल का नाम आ गया था कागज प्रतिभूति। प्रतिभूति का मतलब होता है सिक्योरिटी, कागज मतलब पेपर और कारखाना मतलब तो मिल होता है। तो सिक्योरिटी पेपर मिल कहाँ पर है? तो इसका सही जवाब तो आपको मालूम होना चाहिए, क्या है इसका? होशंगाबाद में है ये। और सिक्योरिटी पेपर मिल की जो स्थापना हुई थी वो 13 जनवरी 2006 को हुई थी। कब हुई थी याद रखना। और कहाँ पर है ये? होशंगाबाद में। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, वर्ष में इंदौर के डेली कॉलेज को इसके वर्तमान नाम से स्थापित किया गया था। सही जवाब बताइए आप मेरे को। तो आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे सर 1870, वेरी गुड, गलत है आपका। इसका सही जवाब है 1882। देखो डेली कॉलेज, एक लॉर्ड डफरिन का नाम सुना आपने, डेली कॉलेज, लॉर्ड डफरिन ने इसकी स्थापना की थी डेली कॉलेज की। एक एक कॉलेज नहीं था उस टाइम पे, स्कूल टाइप का था ये, ठीक। तो इसकी स्थापना की गई थी 1870 में। हाँ मैं मानता हूँ स्थापना इसकी 1870 में हुई थी, लेकिन जो ओरिजिनल जो आज भी है डेली कॉलेज, आप जाओगे इंदौर में तो आपको आज भी मिलेगा डेली कॉलेज, जो वर्तमान स्वरूप है ना उसका, ये अठारह सौ बयासी में हुआ था, 1882 ठीक है, याद आ रहा कुछ? 1882 इसके समथिंग कौन था इस टाइम पे, गवर्नर कौन था? लॉर्ड डफरिन, ठीक है, लॉर्ड डफरिन, ठीक। इसके तीन साल बाद क्या बन गई थी? अट्ठारह सौ एटीन एटी फाइव में क्या बनी थी? कांग्रेस की स्थापना हो गई थी। तो पता होना चाहिए कांग्रेस की स्थापना के टाइम पर लॉर्ड डफरिन था। लॉर्ड डफरिन का एक बोल सकते हैं कि इसका ही दिमाग था कांग्रेस के पीछे बनाने के पीछे, तो उसी टाइम पर डेली कॉलेज की भी स्थापना इसने ही की थी। तो सही जवाब क्या है इसका? 1882। याद रखना ये फैक्ट आपको याद कभी भी आ सकता है आगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, होशंग शाह का मकबरा में स्थित है, सबको पता है, है ना? हाँ मुझे पता है, आपने देख के बोल दिया सर मांडू इसका सही जवाब है। देखो होशंग शाह क्या था, होशंग शाह के बारे में हम ये बोल सकते हैं कि ये प्रथम इस्लामिक क्या था, इस्लामिक राजा था मालवा का। इसके पापा थे, इसके पापा का नाम क्या था भैया? होशंग शाह के पापा थे, उनका नाम था दिलावर खां। क्या था भैया? दिलावर खां। और होशंग शाह का भी नाम क्या था, जो मतलब बचपन का नाम था उसका अल्प खां था। क्या था? अल्प खां। अब ये दिलावर खां जो साहब थे ये फिरोज शाह तुगलक के दरबार में हुआ करते थे। किसके दरबार में? फिरोज शाह तुगलक, नाम सुना होगा आपने, गुलाम वंश में पढ़ा होगा आपने, ठीक है। फिरोज शाह तुगलक के दरबार में ये थे। फिर इनको कुछ समय के लिए मालवा का राज्यपाल घोषित कर दिया जाता है। किसको भैया? इनको दिलावर खां को मालवा का क्या बना दिया जाता है? राज्यपाल बना दिया जाता है। और कुछ समय बाद ये दिलावर खां साहब क्या करते हैं, अपने आप को स्वतंत्र कर लेते हैं, एक राजा बन जाते हैं। किसके? मालवा के। फिर इनके पुत्र आते हैं और इनके पुत्र ने मालवा को जो थी मतलब उस टाइम पर जो मालवा डायनेस्टी थी इनकी, और उसमें बहुत परचम लहराया इन्होंने और बहुत सारे राजाओं को हराया, ठीक। तो मतलब इन्होंने बहुत कुछ किया है मालवा में। और मांडू, मांडू स्पेशली इनकी राजधानी हुआ करती थी, क्योंकि उस टाइम पे पहले इनके, इनसे पहले धार राजधानी हुआ करती थी, लेकिन इन्होंने धार को क्या किया, मांडू में शिफ्ट किया, मांडू में राजधानी को शिफ्ट किया। और इसके बाद ऐसा कहा जाता है कि इनका जो मकबरा है, जब ये एक्सपायर हुए तो उसका जो एक टॉम बनाया गया, उस टॉम को मध्य प्रदेश का ताजमहल कहा जाता है। इधर देखिए आप पिक्चर देखिए, ये, ये है आपका होशंग शाह का मकबरा, ये इनका मकबरा है। अब आप देखो शकल से आपको ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं कि ताजमहल जैसा लग, लग रहा है, छोटे लेवल पर समझ सकते हो ना आप, ताजमहल भी ऐसे ही ना टोम होता है उसमें, आ, है ना, और आसपास आपको ऐसे छोटे छोटे वाले टोम भी मिलेंगे, एक बड़ा टोम मिलता है बीच में, ये, मतलब ये गुंबद, टोम नहीं गुंबद है ना, गुंबद बोलते हैं इनको। और यहाँ पर ताजमहल में थोड़ा सा आगे अच्छा है, बाकी इसमें ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पर पिलर होना चाहिए था, यहाँ पर भी बड़े बड़े वाले वो होने थे तो ये एक ताजमहल बन जाता। तो इसलिए मैं कहने का मतलब ये है कि ये मध्य प्रदेश का ताजमहल भी कहा जाता है इसको। तो पूरा याद रखना, आप याद रख पाओगे या नहीं कि भाई दिलावर खां था, उनका बेटा था होशंग शाह, दिलावर खां फिरोज शाह तुगलक के दरबार में थे, इनको मालवा का राज्यपाल घोषित किया, ये मालवा में आए।
फिर इनके बेटा ने इनकी सल्तनत को संभाला, आगे बढ़ाया। पहले राजधानी धार हुआ करती थी, फिर उसको मांडू में शिफ्ट किया। होशंग शाह एक्सपायर हुए, उनका यहीं पर दफनाया गया और उनका मकबरा कहाँ पर है? होशंग शाह का मकबरा मांडू में है। चलिए, मध्य प्रदेश की किस नदी पर गांधी सागर बांध बनाया गया है? तो आप इसको फटाफट बता सकते हो आप वैसे अब तो। कौन सी नदी है वो? चंबल नदी। गांधी सागर बांध कहाँ पर मिलेगा आपको? मंदसौर और नीमच में मिलेगा, याद रखना, मंदसौर प्लस नीमच, ठीक है। यहीं पर गांधी सागर अभ्यारण्य भी मिलेगा, हमने जिक्र किया है। बरना तो कोई सवाल ही नहीं है, रायसेन में जाना ही नहीं है अपनों को। बरना डैम कहाँ पर है भैया? रायसेन में और बरना नदी पर ही है। नर्मदा तो पता है आपको कहाँ से निकलती है, अमरकंटक से निकलती है, कहाँ को जाती है? ये अरब सागर में जाती है। अगला क्वेश्चन देखिए कि आर्मी वार कॉलेज कहाँ पर स्थित है? आर्मी वार कॉलेज, तो आर्मी वार कॉलेज जो है वो आपका महू में मिलेगा आपको। Mhow military headquarter of war. Mhow को जो नाम था पुराना, इसका यही नाम था। क्या नाम था बेटा? मिलिट्री हेडक्वार्टर ऑफ वार। इसको अंग्रेजों ने बनाया था और इनका हेडक्वार्टर हुआ करता अंग्रेजों का, यहाँ पर उनकी सेना वगैरह सब हुआ करती थी। तो वहीं पर बाद में भारत सरकार ने, भारत सरकार ने 1 अप्रैल, याद रखना डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, 1 अप्रैल 1971 को यहाँ पर आर्मी वार कॉलेज बनाया गया। मतलब यहाँ पर आर्मी के जो सोल्जर होते हैं उनको ट्रेनिंग दी जाती है। कहाँ पर? महू में। लेकिन महू का, महू का 2003 में क्या कर दिया गया? नाम बदल दिया गया और उनका वर्तमान नाम क्या है अब? अंबेडकर नगर। ठीक है, पूछूंगा आपसे मैं आगे ना कि महू का नाम कब बदला गया, तो आप फटाक से अंतर आंसर क्या लगाओगे? 2003। कोई दिक्कत इस क्वेश्चन में आपको? वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। चंदेल की पहली राजधानी थी, बताइए? खजुराहो। वेरी गुड, चंदेल शासक हुआ करते थे। इनके बारे में एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा मैं, चंदेल के बारे में बनाऊंगा एक सेपरेट वीडियो, ठीक है। और पूरा हम जिक्र करेंगे पहले से लेकर लास्ट तक। एक परमार वंश के बारे में हम वीडियो बनाएंगे, ठीक है। पूरा मालवा के जो भी वंश है ना, जो आपको एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी आप क्या कर रहे हो, बस रट रहे हो, लेकिन आपको जैसे कि जब हम मुगल की बात करते हैं तो आप बाबर को भी याद करते हो, हुमायूं पता है आपको, आपको अकबर के बारे में पता, शाहजहाँ के बारे में पता, जहांगीर के बारे में पता है, औरंगजेब के बारे में पता है। तो जैसे उनके बारे में पता है ना, ऐसे ही हमको ये परमार वंश के बारे में, कौन प्रथम राजा था, उसके बाद में कौन राजा बना, चंदेल का प्रथम राजा कौन था, ये सारी इन्फॉर्मेशन हमको होनी चाहिए जो हमको मिल नहीं पाती नॉर्मल बुक में। लेकिन मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आऊँगा अलग से, जिसमें आपको पूरे मध्य प्रदेश के जितने भी वंश है ना, उनके बारे में देखने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका सही जवाब क्या था? खजुराहो। बेगा जनजातियां मुख्य रूप से कहाँ मिलती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, और बहुत अच्छे विस्तार से आज डिस्कस करेंगे। सोचिए, आंसर सोचिए आप, कहाँ पर मिलेगी बताइए। वेरी गुड, मंडला और बालाघाट। तो बेगा क्या होती है? जनजाति।
बेगा एक प्रकार की क्या है, ये जनजाति है। जो तीसरी बड़ी जनजाति है, याद रखना, ये एक तो आपने भील के बारे में सुना होगा, भील, गोंड और फिर आती है बेगा। मतलब भारत सरकार ने जो आदिवासी जनजाति का वर्गीकरण किया है उसमें तीसरी जनजाति के नाम पर दर्शित है बेगा जनजाति, ठीक है। अब ये बेगा जनजाति की भी कुछ उपजातियां होती है। उपजाति, उपजाति मतलब समझ रहे हो ना आप, एक जाति होती है मेन, फिर उसकी कुछ शाखाएं होती है। जैसे मैं इसकी बात करूं तो नरोतिया, क्या आएगा बेटा, लिख लो आप, नरोतिया, भरोतिया, एक लिखो आप बिझावर, ऐसे लिखो आप, एक लिखो आप रायमेना, एक लिखो आप कठमेना। तो ये किसकी उपजातियां हैं, रायमेना, भरमेना, कटमेना, बताइए मेरे को। तो ये है आपकी किसकी, आ, कौन सी पढ़ रहे हैं अपन, बेगा जनजाति, वेरी गुड, है ना। और इनमें एक पंचायतन, पंचायतन व्यवस्था चलती है, मतलब पंचायतन पांच तत्व होते हैं और यहाँ पर ऑन द स्पॉट ही फैसला कर देते हैं ये लोग, पंचायतन, ठीक है, पंचायत व्यवस्था। एक तो आपने खाप पंचायत सुना होगा हरियाणा वालों की तरफ से, वो खाप पंचायत अलग है, ठीक है। ये तो नॉर्मल अपना जो न्याय व्यवस्था होती है वो पंचायतन व्यवस्था ही, मतलब ये गांव के पंचायत होता है या प्रमुख होते हैं वो लोग ही सोल्व कर देते हैं केस को। इसके अलावा इनके प्रमुख देवता की बात करूं अगर मैं, रख लो याद आता है एग्जाम में, जनजाति तो मध्य प्रदेश की जो एग्जाम होते हैं ना उसमें जनजाति उनका फेवरेट क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन जरूर आता है एक न एक। तो इनका प्रमुख देवता है बूढ़ा देव, और इसके अलावा ये एक ठाकुर देव भी है इनके, ठाकुर देव। और जो सांझ, सांझ का पेड़ सुना होगा आपने, देखा होगा आपने सांझ का पेड़, सांझ का पेड़ इनका बहुत ही मतलब पूज्य पेड़ है, ऐसा कहा जाता है। इनके जो सांझ का वृक्ष होता है उसके पत्ते पर बूढ़ा देव निवास करते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर कुछ विवाह होते हैं, जैसे उठना विवाह, इस जनजाति में एक उठना विवाह होता है। इसके, इस विवाह में क्या होता है, देखो क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि उठना विवाह किस जनजाति में पाया जाता है। तो उठना विवाह ऐसा होता है कि इसमें लड़के वाले क्या करते हैं, लड़कियों के यहाँ पर जाते हैं बारात, जैसे आपके अपने इसमें नॉर्मल बारात लेके जाते हैं तो ये भी जाते हैं वहाँ पर, और वहीं पर पूरा काम इनका होता है, मतलब रस्म वगैरह सब करते हैं, लेकिन जो खर्चा होता है वो लड़के वाले उठाते हैं, समझ रहे ना आप, वर पक्ष वाले पूरा खर्चा उठाते हैं शादी का। इसके अलावा इनमें एक और विवाह होता है, चोर विवाह। चोर विवाह क्या होता है भैया, चोर विवाह में क्या होता है, लड़का, जिसे एक प्रकार का प्रेम विवाह है ये, जैसे आप अगर चोर विवाह कर लोगे तो आपको तो मतलब जैसे कि है ना, नहीं अलाउ नहीं है हमारे इधर तो, लेकिन इनके में बहुत फेमस है चोर विवाह, मतलब लड़के और लड़कियां मर्जी से भाग जाते हैं और फिर थोड़े दिन बाद वो इन्फॉर्म करते हैं घर वालों को कि हम यहाँ पर हैं, फिर ये दोनों घर वाले जाते हैं उनको मना के लाते हैं, ठीक है, समझ रहे हो ना आप, इसको चोर विवाह कहते हैं। तो ये भी फेमस है बेगा जनजाति में। इसके अलावा इनमें एक पेठुल विवाह भी है।
पेठुल विवाह। पेठुल विवाह में क्या होता है कि जो लड़की होती है, जब उसको पता है कि यार मुझे इस लड़के से शादी करना है, तो वो उसके घर में चली जाएगी डायरेक्ट। किसके में? लड़की के घर में, सॉरी लड़के के घर में। और फिर वहाँ पर जाकर शोर मचाती है वो लड़की, फिर आसपास के लोग आते हैं, फिर वो देखते हैं कि अपने साथ ये लड़की कुछ रकम वगैरह लेकर आई है क्या, मतलब कुछ ज्वेलरी लेके आती है ना वो, तो फिर वो आसपास के पड़ोस वाले क्या करते हैं, उस लड़की के माँ बाप को इन्फॉर्म करते हैं और वहीं पर ऑन the spot उसकी शादी करवा देते हैं। तो ये इसको बोलते हैं पेठुल विवाह। एक इसी जनजाति में एक लमसेना विवाह भी प्रसिद्ध है। लमसेना, लमसेना का मतलब क्या होता है, ये बहुत अच्छा विवाह लगता है मेरे को लमसेना, क्योंकि इसमें यूज एंड ट्राई वाला सिस्टम होता है। मतलब जो जिससे शादी करवाना है आपको कि इस लड़की की शादी इस लड़के से करवानी है, तो पहले उस लड़के को उस लड़की के घर पर रहना पड़ेगा थोड़े दिन, ठीक है। अगर उस लड़की को पसंद आता है वो लड़का तो ठीक है, आगे शादी होगी, वरना जय हिंद जय भारत, ठीक है। तो इस प्रकार के कुछ विवाह हैं, ये बैगा जनजाति में पाए जाते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, कभी भी आ सकती है। और यकीन मानिए जैसे जैसे मैं आगे बढ़ते जाऊंगा इनमें से एक एक विवाह उठेगा कि उठना विवाह किस जनजाति में पाया जाता है, प्रेम जो आपका लमसेना विवाह, लमसेना, लमसेना जो विवाह है ये कुछ और जनजातियों में पाया जाता है, जैसे भीलों में भी पाया जाता है ये, ठीक है। चलिए, तो ये थोड़ी सी कुछ ज़्यादा वाली डीप वाली डिटेल थी, आगे फायदा इसका जरूर मिलेगा आपको। चलिए 90 वाला क्वेश्चन देखिए। तो पहले तो ये देखिए कि मंडला और बालाघाट कहाँ पर है, ये मैप में आपको बता दूं मैं थोड़ा सा। देखिए इधर ये बालाघाट यहाँ पर है, ये मंडला है, ये डिंडोरी है। इसके अलावा डिंडोरी में पाई जाती है जनजाति, सिवनी में पाई जाती है, आपका अनूपपुर में पाई जाती है और शहडोल में भी पाई जाती है। तो ये पूरा एरिया जो है ना, इसमें बेगा मिलेगी आपको, और यहीं पर आपको गोंड जनजाति भी इधर ही मिलेगी, याद रखना। गोंड जनजाति भी कहाँ मिलेगी, इसी वाले एरिया में मिलेगी। लेकिन जब भील का पूछूंगा मैं तो भील आपको अलीराजपुर, धार, बड़वानी, झाबुआ, रतलाम, इंदौर का ये वाला पार्ट, ये खरगोन, इनमें मिलेगी आपको भील जनजाति। और भील जनजाति का एक फेमस जो होली से पहले मनाया जाता है एक त्यौहार, बताइए आप, इसमें भी लड़कियां भागकर शादी करती है, भगोरिया हाट, नाम तो सुना ही होगा ना आपने, पर ये भगोरिया हाट बदनाम है, है ना। इसको आपने सुना होगा बचपन में, आपने एक पोएम भी पढ़ी होगी, भगोरिया हाट कब मनाया जाता है, तो आपको पता होना चाहिए होली के 8 दिन पूर्व ये त्यौहार मनाया जाता है। भगोरिया हाट में लड़की और लड़के अपनी मर्जी से शादी करते हैं और वो भाग जाते हैं, फिर उनके घर वाले ढूंढते हैं और फिर उनकी शादी करवा देते हैं, ठीक है। वो भील जनजाति का है भगोरिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिद्धेश्वर मंदिर में स्थित है, बताइए भैया, सिद्ध, इसको सिद्धेश्वर मंदिर को सिद्धनाथ मंदिर भी कहा जाता है, तो इसका सही जवाब है आपका nemawar. का क्या जवाब है भैया इसका? nemawar में सिद्धेश्वर मंदिर है और ये भगवान शिव का मंदिर है। किसका है? और बहुत इंपॉर्टेंट डिटेल बताऊंगा आज मैं आपको, और इस लेक्चर को थोड़ा सा जो ये क्वेश्चन है इस क्वेश्चन को थोड़ा सा डीप में पढ़ाऊंगा आज आपको मैं। तो सिद्धेश्वर किसका मंदिर है? शिव मंदिर भी है ये, इसको सिद्धनाथ मंदिर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सिद्धनाथ मंदिर। और इसको बनाया था किसने? परमार शासकों ने, परमार शासकों ने बनाया था इसको, ठीक है।
और इस मंदिर का जो आर्किटेक्चर है, मतलब इसकी बनावट है, वो आर्किटेक्चर जो है भैया वो आपकी है भूमिजा आर्किटेक्चर। कौन सी बेटा? भूमिजा आर्किटेक्चर। और भूमिजा आर्किटेक्चर एक जगह और मिलेगी आपको, वो कौन सी मंदिर में मिलेगी आपको? उदेश्वर मंदिर। उदेश्वर मंदिर, ये उदेश्वर मंदिर कहां पर है? ये उदयपुर में है। और उदयपुर में ही एक उदयपुर प्रशस्ति भी है। क्या है? उदयपुर प्रशस्ति, जो कि इस बार MPPSC में पूछा गया था। उदयपुर प्रशस्ति, क्या इससे परमार वंश के बारे में जानकारी मिलती है क्या? हाँ मिलती है। याद रखना, उदयपुर में भी परमार राजाओं की एक शाखा थी, सिंधु के मरकोटा तक परमार की शाखा थी, गुजरात में भी परमार की शाखा थी, राजस्थान में भी परमार की शाखा थी, ठीक है। ये परमार की बहुत सारी शाखा फैली हुई थी। वो जो वर्तमान में भी है, आपको गुजरात में भी परमार मिलेंगे, ठीक है। वही एक ही परमार है जो अग्निवंश परमार है ना, उसी की शाखाएं विभिन्न प्रकार से फैली हुई है। तो ये उदयपुर प्रशस्ति के बारे में MPPSC 2019 में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो आपको मालूम है होना चाहिए क्या है इसकी कहानी पूरे मंदिर की। तो ये सिद्धेश्वर मंदिर के बारे में आप एक इन्फॉर्मेशन याद रखो कि जो फेसिंग होती है ना, आप किसी भी मंदिर में चले जाओ, अधिकतर मंदिर में आपको पूर्व की ओर फेसिंग मिलती है, पूर्व की ओर, लेकिन ये एकमात्र ऐसा मंदिर है इसमें पश्चिम की ओर फेसिंग है। आप कभी जाओगे nemawar में तो आप देखना ये मंदिर थोड़ा सा, थोड़ा सा आपको ऐसा लगेगा कि ये उल्टा है क्या ये मंदिर। अधिकतर मंदिर का मुंह किधर होता है आपको यहाँ पर देख, देखने को मिलेगा, पश्चिम फेसिंग है ये। तो ये बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट पॉइंट है सिद्धेश्वर मंदिर में। और कहाँ पर बेटा? nemawar में। और nemawar कहाँ पर है? nemawar है आपका देवास जिले में, ठीक है। narmada nadi के तट पर बसा हुआ है nemawar. आपने बहुत सुना होगा कि nemawar में पानी भर गया इस बार सब हो ना, वही nemawar की बात कर रहा हूं मैं, जहां पर आप भी जाओगे, जीते जी मत जाओ, लेकिन मरने के बाद तो हर इंसान nemawar में जरूर जाता है। चलिए अगला यही क्वेश्चन को थोड़ा बताऊंगा मैं आपको। क्या कह रहा था मैं आपको डीप में ये बता रहा था। ये देखिए MPPSC का ये सेट ए में क्वेश्चन आया था इस बार, चौदह नंबर का क्वेश्चन था ये, चौदहवां नंबर। ये 2019 की जो MPPSC हुई थी 12 जनवरी 2020 को, उसका पेपर था ये। क्वेश्चन देखिए आप क्या था, निम्नलिखित में से परमार राजवंश के इतिहास पर प्रकाश डालने वाला स्रोत कौन सा है? चार तीन ऑप्शन थे आपके पास। तो देखो बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो गए थे। उदयपुर प्रशस्ति, अधिकतर लोगों ने बोला कि उदयपुर में तो परमार का कुछ लेना देना है ही नहीं, उदयपुर में कहाँ से जाएंगे, उदयपुर मतलब राजस्थान, परमार तो धार में थे, मध्य प्रदेश में थे। लेकिन वहीं पर ये क्या कर गए हैं, सब गलती कर गए। देखो पहला ऑप्शन देखिए आप इसमें, ये थे पद्मगुप्त का नवशासंक चरिता। तो पद्मगुप्त कौन थे भैया? पद्मगुप्त एक राजकवि थे हमारे, मतलब परमार वंश के राजा मुंज हुआ करते थे 974 से लेके नौ सौ अंठानवे ईस्वी तक। कौन थे ये? राजा मुंज। और राजा मुंज के दरबार कवि थे पद्मगुप्त। और उन्होंने एक कविता लिखी थी, एक मतलब कविता का एक संग्रह है ये पूरा का पूरा नवशासंक चरित्र, उसके बारे में परमार वंश के बारे में इन्होंने पूरी बात बताई है। तो ऑप्शन ये तो सही है भाई, जब राजकवि पद्मगुप्त परमार वंश का है तो सीधी सी बात है परमार वंश के बारे में लिखेगा कुछ ना कुछ वो तो। दूसरा ऑप्शन मेरुतंकी प्रबंध चिंतामणि, देखिए मेरुतंग जो थे ना, ये ये गुजरात के थे और ये बाद में लास्ट में इन्होंने क्या प्रबंध चिंतामणि, मतलब 1304 के समथिंग, 1304 की बात कर रहा हूं मैं, 1304 एडी में इन्होंने एक संग्रह किया, वो बहुत सारी चीज़ें लिखी इन्होंने और उसको बोला प्रबंध चिंतामणि। तो इन्होंने मुंज, मुंज, भोजा, राजा भोज को भोजा बोलते थे ये, भोजा और भीमा, भीमा से युद्ध हुआ था राजा भोज का, उसके बारे में वर्णन किया है इन्होंने प्रबंध चिंतामणि में। ये प्रबंध चिंतामणि जो है ना, इनका काव्य जो भी लिखा है इन्होंने, ये पांच भागों में बटा हुआ है, ठीक है। सातवाहन वंश के बारे में भी लिखा था इन्होंने, इन्होंने परमार वंश के बारे में भी लिखा था, तो बी ऑप्शन भी सही है इसका। उदयपुर प्रशस्ति, अभी मैं बताया आपको उदयपुर प्रशस्ति, मतलब उदयपुर प्रशस्ति के बारे में आपको परमार वंश में को जानने के लिए बहुत कुछ मिलेगा। किस प्रकार से राजा भोज ने युद्ध किया, कौन कौन से युद्ध में उनकी पराजय हुई और किस प्रकार से उन्होंने अपना पूरा का पूरा जो अपना राज था उसको फैलाया पूरे भारत में, है ना। तो वो पूरी इंफॉर्मेशन मिलती है हमको उदयपुर प्रशस्ति से। तो बताइए क्या ऑप्शन होगा? वेरी गुड, इसका ऑप्शन डी होगा, उपयुक्त सभी। मतलब कहने का मतलब ये है कि कितना डीप में क्वेश्चन आने लग गए हैं। आप मतलब एग्जाम कभी भी हो, भले वो एक साल बाद हो, दो साल बाद हो, लेकिन लेवल तो बढ़ाओ आप अपना, ठीक है। वो लेवल ऐसे ही बढ़ता है, एक चीज़ पढ़ो, उसमें से एक चीज़ सर्च करो, फिर उसके बारे में आगे इन्फॉर्मेशन लिखो, ऐसे ही आगे आपको ज्ञान बढ़ता जाएगा और बहुत काम आने वाला है। हलवा टाइप क्वेश्चन नहीं आएंगे अब, भूल जाओ तुम, ठीक है। चलिए आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जिला उज्जैन संभाग का नहीं है? रतलाम, उज्जैन, सॉरी नीमच, शाजापुर या राजगढ़? और इसका सही जवाब है राजगढ़। राजगढ़ आता है भोपाल संभाग में और ये तीनों जिले हैं ये किस में आते हैं? उज्जैन संभाग में। चलिए यहाँ पर देखिए मैप में आप, तो आप देखोगे यहाँ पर नीमच, ये जो कलर कौन सा है मेरे को नहीं पता, ठीक है, लेकिन ये जो कलर के जितने भी जिले हैं ये सब उज्जैन संभाग के हैं। इसमें मंदसौर भी है, रतलाम भी है, उज्जैन भी है, आगर मालवा भी है, शाजापुर भी है और देवास भी है। याद रखना देवास उज्जैन में आता है, बहुत सारे लोग गलती करते हैं उसको देवास और इंदौर करके इंदौर में डाल देते हैं। लेकिन इधर देखिए ये वाला कलर देखिए, ये भोपाल संभाग का है, तो इसमें राजगढ़ भोपाल में आता है, विदिशा भोपाल में आता है, रायसेन आता है, sehore आता है और भोपाल तो आता ही है। तो ये पांच जिले हैं जो भोपाल संभाग में आते हैं। बाकी इधर का जो पूरा एरिया है ये किसका है ये भैया? ये अपना उज्जैन संभाग का है। चलिए अगले क्वेश्चन देखते हैं। जबलपुर एक महत्वपूर्ण शहर है, वह किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो जबलपुर आप देख पा रहे हो अपने मैप में कहां पर मिल रहा है आपको जबलपुर? वेरी गुड, ये यहां पर मिल रहा है जबलपुर। अब आप ऑप्शन से हटाओ, मालवा, आपने अगर मेरा लेक्चर देखें तो मालवा कहां से कहां तक रहता है? तो मालवा अलीराजपुर, धार, इंदौर, देवास, रायसेन, सागर का थोड़ा सा भाग, ये गुना, गुना का प्रवेश द्वार कहा जाता है मालवा को, और ये पूरा का पूरा मालवा है ये। तो जबलपुर तो बाहर है, तो मालवा में तो आता ही नहीं, मतलब ऑप्शन सी हट गया। छोटा नागपुर, छोटा नागपुर तो महाराष्ट्र में है, याद, सॉरी, छोटा नागपुर का जो पठार है ये कहाँ पर मिलेगा? छोटा नागपुर तो झारखंड में मिलेगा आपको, और नागपुर अगर आता है यहाँ पर तो नागपुर महाराष्ट्र में मिलता है। ये छोटा नागपुर का पठार होगा यहाँ पर, है ना, ये ऑप्शन में नहीं आया था, ये तो मैंने नहीं लिखा यहाँ पर। अगर छोटा नागपुर का पठार मिलेगा तो आपको कहाँ पर मिलेगा? वो झारखंड छत्तीसगढ़ वाले एरिया में मिलेगा, तो ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। बुंदेलखंड, तो बुंदेलखंड कहाँ से कहाँ तक रहता है? देखिए ये भिंड का, दतिया का, ग्वालियर में थोड़ा सा मिलेगा आपको, ये ऐसा ऐसा सागर का, दमोह का थोड़ा सा ऊपर वाला पन्ना, और ये बुंदेलखंड है। तो क्या जबलपुर है क्या? है ही नहीं सर, आप बोलोगे सर है ही नहीं जबलपुर तो। अब एक ही ऑप्शन बचा आपके पास, महाकौशल। तो भैया जबलपुर को ही महाकौशल बोलते हैं। ये जबलपुर, नरसिंहपुर, ये ऊपर का सिवनी, मंडला, ये इतना इतना पार्ट है ना, इसको महाकौशल भी बोलते हैं। वैसे तो जबलपुर किस वाले एरिया में आता है जियोग्राफिकल तरीके से? तो आप बोलोगे सर ये तो नर्मदा सोन घाटी वाले एरिया में आता है, वो थोड़ा सा इसका इधर वाला भाग महाकौशल का वो बघेलखंड के पठार में भी आता है। समझ रहे हो ना पूरी फिल्म, आप समझ गए ना अच्छे से क्या कहने का मतलब है? तो इसका सही जवाब क्या है भैया? महाकौशल। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, इंदौर जिले में महू वर्ष में डॉक्टर अंबेडकर नगर के रूप में नामकरण किया गया था। थोड़ी देर पहले बताया था मैंने आपको, और इसका सही जवाब क्या है बेटा? 2003। ठीक है, 2003 में अंबेडकर नगर बनाया गया था इसको। अंबेडकर नगर मतलब कौन? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, नाम तो सुना ही होगा आपने इसका, इसका नहीं इनका है ना, सम्मान के साथ बोलना चाहिए, इनका नाम तो सुना ही होगा आपने। 14 अप्रैल को इनका जन्म दिवस मनाया जाता है, 6 दिसंबर को इनको इनकी मृत्यु हुई थी, जिसको महा जो क्या बोलते हैं सब, महापरिनिर्वाण दिवस के रूप में मनाते हैं आजकल। ठीक है, भीमराव अंबेडकर क्या थे भैया? जो संविधान बना था इनका बहुत बड़ा रोल था संविधान में। और ये जो ड्राफ्ट कमेटी, मतलब जो ड्राफ्ट समिति थी किसकी, संविधान निर्माण की एक कमेटी थी ड्राफ्ट कमेटी, जिसने पूरा संविधान का ड्राफ्ट तैयार किया था। ठीक है, ड्राफ्ट मतलब मसौदा, हिंदी में बोले तो मसौदा। अब मसौदा क्या होता है अब आप समझ जाना है ना, मतलब एक पूरी पूरी फाइल जो थी अपना संविधान जो था उसको बनाने में बहुत अहम रोल था। और जिस ड्राफ्ट कमेटी के ये क्या थे, अध्यक्ष थे, बाकी और कोई सदस्य भी थे इसमें 6-7, इसके अलावा ये अध्यक्ष थे उस ड्राफ्ट कमेटी के। मध्य प्रदेश का 52वां जिला कौन सा है बताइए, बताइए। 52वां जिला निवाड़ी, निवाड़ी 2 अक्टूबर 2018 को किससे अलग हुआ भैया ये? तो आप बोलो सर ये टीकमगढ़ से अलग होकर एक जिला बना था, कब? 2 अक्टूबर 2018 को। तो आपका सही जवाब क्या होगा? निवाड़ी। चलिए, वहां नदी जिसे भगवान शिव की पुत्री भी कहा जाता है, तो मैं आपको बता दूं सोन नदी, सोन नदी को स्वर्ण नदी कहा जाता है। ठीक है, स्वर्ण नदी भी कहा जाता है सोन नदी को। गंगा को तो भागीरथी कहा जाता है। अब आपको कुछ चीजें जानने को मिलेगी। देखो गंगा नदी के बारे में साहब, भागीरथ ने अपने पितरों को तृप्त करने के लिए जो गंगा नदी है उसको पृथ्वी पर बुलवाया, शिव जी की उपासना की थी। लेकिन आपको एक चीज और जानने को मिलेगी, मैं बता रहा हूँ। पार्वती नदी, पार्वती नदी तो माता पार्वती को समर्पित है, इनका मायका भी है। देखो अगर कभी क्वेश्चन आए ना भविष्य में कि पार्वती का मायका किसे कहा जाता है, तो वो अगर आष्टा ऑप्शन आ रहा तो आष्टा लगा देना, अगर sehore आए तो sehore लगा देना। ठीक है, क्योंकि जहां से पार्वती नदी का उद्गम होता है उसे पार्वती माता का मायका कहा जाता है। कभी और हम देखेंगे इतिहास में इनकी पौराणिक कथा क्या है पार्वती नदी की।
लेकिन आज के इस क्वेश्चन में हमारा सही जवाब है नर्मदा। देखो, narmada nadi को भगवान शिव की पुत्री भी कहा जाता है। इसके पीछे की दो कहानियां समझो आप नर्मदा माता की। पहली कहानी यह है कि भगवान शिव ने जनता के कल्याण करने के लिए मैकाल पर्वत पर तपस्या की थी। कहां पर तपस्या की थी? मैकाल पर्वत। मैकाल पर्वत कहां पर है? अमरकंटक वाला एरिया जो ना, जो जहां से नर्मदा निकलती है उसी को मैकाल पर्वत भी कहा जाता है। और अमरकंटक से नर्मदा का क्या होता है? अमरकंटक की पहाड़ियां से उद्गम होता है, मतलब निकलती है। और अनूपपुर क्या है? वो जिला है जिसमें अमरकंटक स्थित है। तो भगवान शिव ने मैकाल पर्वत पर तपस्या की थी और उनके पसीने की बूंद से, जब उनकी पसीने की जो बूंद थी वो गिर गई, मतलब वहां पर गिरी, वहां पर एक कुंड बना, उस कुंड से एक लड़की उत्पन्न हुई। क्या उत्पन्न हुई भैया? एक लड़की उत्पन्न हुई। इसी लड़की को दो नाम दिए गए, इस लड़की को नर्मदा भी कहते हैं और शांकरी भी कहते हैं। इस लड़की को शांकरी, क्योंकि शंकर भगवान से उत्पन्न हुई थी वो, तो शांकरी भी कहा जाता है। ठीक है, अब देखो जब इसके बाद में ये नदी बहने लगी तो इसको रवा रवा करने लगी। रवा का मतलब होता है आवाज, मतलब आप जब पानी को बहाओगे आप तो वो रवा करेगा, मतलब आवाज करेगा। तो इसी कारण इसे रेवा नदी भी कहा जाता है। याद रखना, रेवा नदी भी इसलिए कहा जाता है। पौराणिक कथा बता रहा हूं मैं आपको, याद रखना, भूलना मत। तो रवा भी कहा जाता है। तो इतनी कहानी की किसकी थी? ये थी नर्मदा की। एक और कहानी है, ऐसा कहा जाता है कि जो चंद्रवंश शासक थे उनके एक राजा थे, राजा हिरण्य तेजा। क्या नाम था उनका बेटा? राजा हिरण्य तेजा। तो हिरण्य तेजा की कहानी भी वैसी है जैसे कि आपकी भागीरथी की, भागीरथी की मिलती है। मतलब राजा हिरण्य तेजा को अब उनको ये ऐसा मालूम, सपने में ऐसा मालूम चला कि उनके जो पितरक हैं, मतलब जो मर गए हैं, वो तृप्त नहीं हुए हैं अभी तक। उनको तृप्त करने के लिए इन्होंने भगवान शिव की प्रार्थना की कि मेरे उनको तृप्त करना है मुझे, तो आप किसी नदी को यहाँ पर भेजिए। तो उस जैसा ये गंगा मैया की कहानी है ना, सेम की सेम कहानी इनकी भी है। भगवान शिव ने फिर इनके पितरक को तृप्त करने के लिए नर्मदा को उद्गम किया और बोला कि अब आपके जब जब आप ये नदी आएगी आपके इधर एरिया में तो आपके पितरक जो है वो तृप्त हो जाएंगे। समझ रहे हो ना आपको। हम लोग भी हमारे पितरक को क्या करते हैं? तृप्त करते हैं। इसलिए हम एक बार कहाँ जाते हैं? गया जी जाते हैं। सुना होगा ना आपने, गया जी मतलब हम जाते हैं इलाहाबाद, यूपी जाते हैं हम, ठीक है। वहाँ पर क्या करते हैं हम, उनकी जो अस्थियाँ वगैरह जो भी कुछ होता है उनका तृप्त तृप्त दान करते करके आते हैं हम। जैसे कि अभी अभी वर्तमान में क्या चल रहा है भैया, आज मैं बात करूं सितंबर 2020 की, तो अभी अपना पितरक स्टार्ट हो गए हैं। हम क्या करते हैं, मातृ मातृ अलग होता है, पितृ वाले जो पैतृक चलते हैं हमारे वो अलग होते हैं। तो हम क्या करते हैं, पिंडदान करते हैं। तो सेम चीज़ ये दोनों के साथ भी थी। किसके साथ? भागीरथी के साथ भी थी। तो भागीरथी तो गंगा को लेकर आए और राजा हिरण्य तेजा किसको लेकर आए? नर्मदा को लेकर आए। ये पौराणिक कथाएं हैं, याद रखना। आप मत बोलना सर कहाँ पर आप तो चले गए भगवान वाली बात करने लग गए। ठीक है, कोई दिक्कत इस क्वेश्चन में? मतलब मेरा उद्देश्य ये है कि आपको पूरा का पूरा फैक्ट एक चीज़ याद होनी चाहिए, बिल्कुल ऐसा है कि हर कहानी याद होनी चाहिए। चलिए, को लोकप्रिय सतपुड़ा की रानी के रूप में जाना जाता है, बताइए किसको? तो आपका सही जवाब है panchmadhi. भैया panchmadhi में घूमने के लिए बहुत ही रमणीय स्थल है ये, और आप जब जाओगे आपको बहुत अच्छा लगता है वहाँ पर। तो इस कारण से जो panchmadhi जो है, कहाँ पर है panchmadhi भैया? ये सतपुड़ा पहाड़ है अपना, जो पर्वत है सतपुड़ा, तो सतपुड़ा पर है ये, इस कारण से इसे सतपुड़ा की रानी कहा जाता है, जहाँ पर घूमने फिरने के लिए आपको बहुत कुछ मिलेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, इसका सही जवाब क्या है? panchmadhi. अगला क्वेश्चन, चंबल नदी में गिरती है, चंबल नदी कहाँ पर जाती है? क्या गोदावरी में जाती है क्या? तो गोदावरी तो बहुत नीचे जाएगी, महाराष्ट्र से निकलती है। बेतवा, तो बेतवा में सही जवाब नहीं है इसका। केन, केन भी सही जवाब नहीं है, इसका सही जवाब है यमुना। देखो चंबल नदी कहाँ से निकलती है आप बताओ? जाना पावा पहाड़ी महू के पास इंदौर से निकलती हुई आपका मंदसौर में जाएगी ये, फिर नीमच मंदसौर होती हुई कहाँ जाएगी ये? राजस्थान से होती हुई ये जाएगी इटावा, इटावा बोले तो यूपी, यूपी में जाएगी और यूपी में जाकर ये यमुना नदी से मिल जाती है। तो इसका सही जवाब क्या रहेगा? सी रहेगा। कहाँ से निकली कहाँ को गई, पूरा याद होना चाहिए आपको। इंदौर से निकलती है और यूपी के इटावा में जाके यमुना से मिल जाती है। तो C is right answer. Next question, Omkareshwar नदी पर एक पवित्र द्वीप है, क्या नाम है उसका? जो ओंकारेश्वर किस नदी पर है वो? तो आपको सही जवाब क्या रहेगा उसका? नर्मदा। हमने इसके बारे में और डिस्कस किया था, मैं बता दूं आपको ओंकारेश्वर क्या है। भारत में कितने ज्योतिर्लिंग है? बारह। बारह में से दो हमारे पास हैं, कौन कौन सा? एक उज्जैन और एक ओमकारेश्वर। तो ओमकारेश्वर जो है वो narmada nadi पर बसा हुआ है, इसको मंधाता, मंधाता द्वीप भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि भैया मानधाता ने अपनी प्रजा के कल्याण के लिए भगवान शिव की क्या की थी? तपस्या की थी, मतलब भगवान शिव को प्रसन्न किया था और भगवान शिव ने खुश होकर मतलब उन बोला कि आप यहीं पर विराजमान रहो, मेरी, मेरे जो राज्य है इसमें ही रहो आप। तो भगवान ने उसको वरदान दिया और वहाँ पर पिंड के रूप में, एक लिंग के रूप में, है ना, लिंग के रूप में भगवान शिव आज भी विराजमान है ओंकारेश्वर में। और ओंकारेश्वर का जो ज्योतिर्लिंग है वो फेमस क्यों है बेटा? क्योंकि अधिकतर ज्योतिर्लिंग में जो पिंड होता है, जो लिंग होता है ना अंदर वाला भगवान शिव का, जिसकी आप पूजा अर्चना करते हो, जैसे महाकाल का भी, महाकाल की पूजा करते हैं हम पिंड की, जो पिंडी रहती है उसकी, उसके जस्ट ऊपर शिखर मिलता है। लेकिन ओमकारेश्वर एक ऐसा आ, क्या है हमारा ज्योतिर्लिंग है जिसमें जो पिंडी है भगवान शिव की उसके जस्ट ऊपर शिखर नहीं है। याद रखना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फैक्ट है अबाउट ओमकारेश्वर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर प्रस्थान करते हैं। निम्न में से कौन सा शहर परमार राजाओं की राजधानी हुआ करता था? तो मैंने आपको बता दिया, परमार राजाओं की राजधानी बोले तो धार, धार लगा देना। परमार राजाओं ने बहुत समय तक राज किया और उनके अधिकतर समय उनकी जो राजधानी हुआ करती थी वो धार थी। भोपाल मत लगाना, नहीं तो आप सोचोगे मैंने भोपाल में राजा भोज की मूर्ति देखी, भोपाल तालाब देखा, भोपाल में तो राजा भोज ने भोज कुछ किया, तो हो सकता धार राजधानी ना होकर भोपाल होगी, लेकिन अधिकतर टाइम उनकी राजधानी धार ही थी।
कोई दिक्कत? इस वंश के बारे में हम अच्छे से डीपली स्टडी करेंगे, टाइम बहुत ज़्यादा हो रहा है आज, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर प्रस्थान करते हैं। मध्य प्रदेश में तीन विश्व धरोहर स्थल हैं, कौन कौन से? ऑप्शन डी देखिए, खजुराहो हाँ है, उज्जैन और अमरकंटक बिल्कुल नहीं है। सी ऑप्शन देखिए तो ऑप्शन डी तो हट गया, ओरछा, ओरछा नहीं है, भीमबेटका है, खजुराहो है, तो मतलब ये भी कैंसिल हो गया। हाँ इस बार ये हो सकता था, लेकिन फिर हम क्या हुआ कि इसको शामिल नहीं किया। इस बार उम्मीद बन रही थी, मतलब 2019 में उम्मीद बन रही थी कि ओरछा को भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट में यूनेस्को द्वारा शामिल कर लिया जाएगा, लेकिन इसको ऑब्जर्वेशन लिस्ट में डाल दिया है इस साल, है ना। लिस्ट में, वर्ल्ड हेरिटेज की लिस्ट में नहीं डाला, लेकिन ऑब्जर्वेशन की लिस्ट में डाल दिया है। हो सकता है आने वाले समय में ये शामिल हो जाए। ऑप्शन बी देखिए आप, सांची हाँ है बिल्कुल, भीमबेटका वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल है, लेकिन ओमकारेश्वर शामिल नहीं है, तो बचा क्या है एक ऑप्शन। तो मध्य प्रदेश में तीन वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, वर्ल्ड हेरिटेज हेरी हाँ हेरिटेज साइट मतलब क्या बोलते हैं इनको हिंदी में, विश्व धरोहर स्थल। देखो क्या होता है, एक यूनेस्को होता है, तो यूनेस्को क्या करता है, इसे ऐतिहासिक या फिर यूनेस्को है ये ना, यूनेस्को, तो यूनेस्को क्या करता है, ऐसे भी ऐतिहासिक या फिर पर्यावरण से संबंधित कोई स्थल जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं या बहुत ज़रूरी है जिन, है ना, तो उनको क्या करता है वो वर्ल्ड हेरिटेज की साइड में, मतलब जो एक लिस्ट होती है उस लिस्ट में शामिल कर लेता है और उनको वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित कर देता है। ठीक है, तो मध्य प्रदेश में कितनी वर्ल्ड हेरिटेज साइट है? तीन है। खजुराहो पहले, सबसे पहले कौन सी हुई थी? खजुराहो। इसको जो जिस ईयर में इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था या घोषित किया गया था, वो किया गया था किस, कब? 1986 में। उसके बाद सांची, सांची को जो शामिल किया गया था बेटा, ये किया गया था 1989 में। और लास्ट में जो अभी रिसेंट में भीमबेटका है ना, इसको भीमबेटिका बोल दो या भीमबेटका बोल दो, इसको शामिल किया गया था 2003 में। तो ये क्वेश्चन आपको याद होना चाहिए। कभी क्वेश्चन ऐसा घुमा फिरा किया जाए कि मध्य प्रदेश का प्रथम स्थल कौन सा है जिसको कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था, तो आपका जवाब क्या रहेगा? खजुराहो। कब किया गया था? 1986 में किया गया था। अभी हाल ही में मतलब ऐसा बोल दे वो कि सबसे लास्ट में किसको शामिल किया गया, तो आपको भीमबेटका आंसर होना चाहिए, 2003 में इसको शामिल किया गया था। तो ये पूरा का पूरा आज हमारा डिस्कस, डिस्कशन था। 20 क्वेश्चन हमने डिस्कस किए, उसके साथ उनका पूरा एक्सप्लेनेशन देखा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये लेक्चर बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।